Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। मृत्यु तो सबकी आनी ही आनी है। आत्मा अनुपम, अखंड और अविनाशी है। इसका कभी जन्म नहीं होता। मनुष्य को अपने कर्मों के अनुसार जन्म ग्रहण करना होता है और एक कर्म अवधि समाप्त होने पर उसे मरना भी होता है, जिससे वे दूसरा जन्म ले सके। इस प्रकार जन्म मृत्यु का यही चक्र चलता रहता है। यह सब ज्ञान अर्जुन जी भगवान श्री कृष्ण से गंभीरतापूर्वक सुन रहे हैं। आज हम सत्ताईसवां श्लोका करेंगे। सत्ताईसवां श्लोका, जातस्य हि ध्रुवो मृत्यु ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मात् परिहार्यर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। अर्थात जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है और मृत्यु के पश्चात पुनर्जन्म भी निश्चित है। अतः अपने अपरिहार्य कर्तव्य पालन में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए। अब अनुवाद के अनुसार जिसका जन्म होता है उसकी मृत्यु पक्की है और जिसकी मृत्यु नहीं होती उसका जन्म हो ही नहीं सकता। जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को छोड़कर नए वस्त्र धारण करता है, वैसे ही आत्मा पुराना शरीर छोड़कर नए शरीर को धारण करती है। आत्मा की कभी भी जन्म या मृत्यु नहीं होता और ये परमात्मा मनुष्य है। जब मनुष्य इस ज्ञान को जान लेता है तब वह भौतिक संसार के मिलन और वियोग से ऊपर उठ जाता है। कुरुक्षेत्र का युद्ध भगवान की इच्छा होने के कारण जरूरी था और सत्य के लिए युद्ध करना क्षत्रिय का धर्म है। अर्जुन जी पाप कर्मों के फलों को भोगने का सोचकर बहुत भयभीत थे। अपने कर्तव्यों को निभाते हुए वे स्वजनों की मृत्यु को रोक नहीं सकते थे और यदि वे अनुचित पथ का चुनाव करते तो उन्हें नीचे गिरना होता। जन्म और मृत्यु तो आते ही रहेंगे और उसके साथ सुख और दुख भी। ये नहीं हो सकता कि आपके जीवन में केवल सुख ही सुख हो या दुख ही दुख हो। एक परिवर्तन के बाद सुख के बाद दुख आता है और दुख के बाद सुख आता है। ये कर्मों के अनुसार ही भोगने पड़ते हैं। जब तक हम इस संसार में रहेंगे तब तक यही सब हमें भोगना पड़ेगा। इसलिए क्यों ना इसी जन्म में इसे सुधार लिया जाए। आज का सुविचार, जब आप ये जान लेते हैं कि शरीर खत्म होना ही है, तब आप आत्म साक्षात्कार के मार्ग में ऊपर उठ जाते हैं और भक्ति करके आप कृष्ण भावनामृत के मार्ग में आगे बढ़ जाते हैं, जो कि एक बहुत ही लाभकारी मार्ग है। इसलिए हर क्षण जपते रहिए, Hare krishna Hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और खुश रहिए।
इसी के साथ भगवत गीता यथारूप का सताईसवां श्लोका पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद।